Yes, we are live now. Hello friend, this is Vishwas, welcome to Oxford classes में आप सबका स्वागत है दोस्तों। और जैसा कि हम लोग हर दिन की टॉपिक को मेंटेन करके चलते हैं, तो आज ही हम बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आप लोग जानते ही हैं कि <clears throat> एडजेक्टिव में कुछ आपके ग्रीक एवं लैटिन माने जाते हैं। क्या माने जाते हैं? ग्रीक एवं लैटिन माने जाते हैं, जो एडजेक्टिव का काम करते हैं। और एडजेक्टिव का काम करने के साथ साथ उनके जो साथ देखिए ये दो चीज़ों को जोड़ता है, एडजेक्टिव के साथ साथ जोड़ता है और साथ ही साथ आपको प्रीपोजिशन का भी जोड़ने का काम करता है। अभी समझाएंगे हम क्या बात है। तो देखिए एग्जामिनर जो होता है वो आपको यही देखता है कि एक ही क्वेश्चन के अंतर्गत सारी चीज़ों को मेजर करना चाहता है। जैसे कि हम अब ग्रीक एवं लैटिन के रूप में हम एडजेक्टिव पढ़ने वाले हैं, लेकिन एडजेक्टिव के साथ साथ वो अपने साथ कुछ सफिक्स जो प्रीफिक्स होते हैं पहले से ही डिफाइन होते हैं, डिफाइन होते हैं, उनके साथ कुछ प्रीपोजिशन लग करके आते हैं। जैसे कि हम जानते हैं, देखिए ग्रीक एवं लैटिन वाले आपके कुछ एडजेक्टिव देखिए, जैसे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसे कि हम जानते हैं सीनियर, सीनियर, जूनियर, इंफीरियर। ये देखिए senior, junior, inferior, superior, prior, है ना। तो ये सब आपके जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इंटीरियर, इंटीरियर, ठीक है, पोस्टीरियर, ये, ठीक है। तो ये एडजेक्टिव एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इम्पोर्टेंट, बहुत ही महत्वपूर्ण रोल अदा करते हैं। क्यों? क्योंकि इनके बाद एग्जामिनर जो पूछता है, देखिए ये तो एडजेक्टिव का काम कर रहे हैं, ग्रीक एवं लैटिन माने जाते हैं, एडजेक्टिव का काम कर रहे हैं, लेकिन इनके साथ जो प्रीपोजिशन आता है हमेशा क्या आता है? टू। क्या आता है? टू आता है। इनके साथ जो प्रीपोजिशन लग करके आता है। एग्जामिनर क्या गलती देता है? एग्जामिनर इनके साथ हमेशा देन लगा करके गलती देगा। क्या लगा करके गलती देगा? देन लगा करके गलती देगा, जो कि देन का प्रयोग नहीं होना चाहिए। Are you getting my point? मैंने क्या कहा कि कुछ एडजेक्टिव आपके ग्रीक एवं लैटिन माने जाते हैं, जो कि एडजेक्टिव का रोल अदा करते हैं और इनके साथ प्रीपोजिशन हमेशा टू आता है, लेकिन एग्जामिनर क्या लगा के गलती देता है, देन लगा कर गलती देता है। जैसे कि हम एग्जाम्पल देखें, एग्जाम्पल देखिए, your boss is superior than me, your boss is superior than me या देन यू, बताइए। तो यहाँ पर ये गलती पूरी तरीके से है, क्या हो जाएगा, your boss is superior to me. Getting point? बात को जो हम समझाना चाह रहे हैं आप लोग समझ रहे हैं। हमने कहा कि कुछ एडजेक्टिव आपके ग्रे नेम लैटिन माने जाते हैं, जैसे कि senior, junior, inferior, superior, prior, anterior, posterior, है ना। तो ये आपके जो सात है एडजेक्टिव जो कि प्रीपोजिशन से भी जुड़े होते हैं, तो प्रीपोजिशन के रूप में हमेशा टू लेते हैं और इनके साथ देन लगा करके एग्जामिनर गलती पूछता है। देखिए दूसरा एग्जाम्पल देखिए, he is superior, superior than, he is superior than I, बोलिए he is superior than I, तो पूरी तरीके से गलत है। क्या हो जाएगा, he is superior than, than क्या हो जाएगा, टू आई, ठीक है ना। ये बात समझ में आई कि भाई बोलिए, यहाँ तक कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई परेशानी किसी को? इसी तरीके से, इसी तरीके से आपका दो और हैं, ध्यान दीजिए, ये आपके सातों अलग हैं, ध्यान दीजिए ये आपके सातों पार्ट अलग हैं, senior, junior, inferior, superior, prior, posterior, anterior, इनके बाद तो टू आता ही आता है। लेकिन कुछ केस आपके प्रीफर और प्रेफरेबल के भी हैं। किसके? प्रीफर और प्रेफरेबल के भी हैं। आइए देखते हैं, ध्यान दीजिएगा, हमने बताया किसके, प्रीफर और प्रेफरेबल, यहीं पर मैं बताना चाहूँगा, आप ध्यान समझिए। देखिए दोस्तों, हमने कहा प्रीफर और प्रेफरेबल, प्रीफर प्रेफरेबल, ये, ये भी अपने साथ हमेशा प्रीपोजिशन क्या लेते हैं, इनके बाद ही भी आने वाला, इनके बाद आने वाला क्या आता है, प्रीपोजिशन टू आता है। क्या आता है, प्रीपोजिशन क्या आता है, टू आता है। जैसे देखिए, I prefer coffee, I prefer coffee than tea, जो कि गलत होगा। क्या होगा, I prefer, prefer coffee to tea, ठीक है ना। लेकिन यहाँ एक समस्या देखिए, इसको उनकी श्रेणी में क्यों नहीं रखा गया, बात को समझिए। प्रेफर और प्रेफरेबल को सीनियर जूनियर के साथ क्यों नहीं रखा गया? टू तो वो भी लेते हैं, टू वो भी लेते हैं, बस अंतर इतना है कि प्रीफर और प्रेफरेबल जब तुलना हम किसके बीच करें, दो इन्फिनेटिव के बीच करें। ध्यान दीजिएगा, इसका केस बहुत ही रोमांचक होता है इसका, कि प्रेफर और प्रेफरेबल अपने साथ टू तो लेता ही है, टू तो लेता ही लेता है, लेकिन यदि तुलना दो इन्फिनेटिव के बीच हो, ध्यान दीजिएगा, तुलना दो इन्फिनेटिव के बीच हो तो ये हमेशा अपने साथ प्रीपोजिशन के रूप में क्या लेता है, रादर देन लेता है। क्या लेता है, रादर देन लेता है। जैसे कि यहीं पर देख लीजिए, मैं इसी को बना दूं, आई प्रेफर, आई इसको इरेज करें, देखिए दोस्तों, I prefer to go than, या फिर I prefer to go to come, ये जो कि गलत होगा। I prefer to go rather than, rather than come. और यहाँ पर भी आपको एग्जामिनर उलझा सकता है थोड़ा सा, जैसे कि मैं यहाँ पर देखिए टू गो टू कम। अब बताइए क्या ये क्वेश्चन आपका सही है, क्या ये क्वेश्चन आपका सही है? I prefer to go rather than to come, तो ये भी नहीं सही है। क्यों? आप तो कहेंगे कि रादर देन लगा हुआ है और तुलना हमेशा इन्फिनेटिव के बीच हो रही है, ये लगा हुआ है कि नहीं, बोलिए, तुलना इन्फिनेटिव के बीच हो रही है। लेकिन ध्यान दीजिए कि तुलना यदि इन्फिनेटिव के बीच हो रही है, लेकिन कंजंक्शन के बाद आने वाला जो आपका इन्फिनेटिव होता है वो बिना टू के होता है। क्या होता है? बिना टू के होता है। तो I prefer to go rather than, rather than come. Are you getting my point? अब बात आपको समझ में आ गई होगी कि प्रेफर और प्रेफरेबल का केस अलग क्यों है। बोलिए, यहाँ तक बात समझ में आई? एक बार देख लीजिए, यहाँ तक कोई परेशानी, कोई दिक्कत? बहुत ही बार एग्जाम में क्वेश्चन पुशअप, पुटअप किया जाता है, इसके लिए हमने सोचा कि आप क्यों ना इस पर एक स्पेशल वीडियो बना के दे दिया जाए। देखिए दोस्तों, अब इसी टॉपिक पर मैं थोड़ी सी और चर्चा करूंगा।
देखिए समझिए, इंग्लिश बहुत ही आसान सब्जेक्ट है, बस आपको कंसंट्रेशन हो करके पढ़ना है, बस कंसंट्रेट करके एक एक पॉइंट एक एक टॉपिक आप अच्छे से पढ़ते जाइए। जो भी बच्चे भी हमारे चैनल से ना जुड़े हों वो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं और बेल आइकन को प्रेस करें, क्योंकि हम डेली ऐसे तरीके से वीडियो बना करके आपको देते रहेंगे और एक एक पॉइंट आप अच्छे से क्लियर करते रहिए। देखिए हमने क्या कहा भाई, <clears throat> I prefer prefer to go than, I prefer to go than to wait. बताइए ज़रा इसको एक बार अपने दिमाग से देखिए, तो फिर मैं आगे आपको बताता हूँ क्या गलती हुई। पहली बात तो तुलना देखिए, प्रेफर आया है, तुलना किसके बीच हो रहा है, इन्फिनेटिव के बीच हो रहा है। किसके बीच हो रहा है, इन्फिनेटिव के बीच हो रहा है, तो यहाँ पर क्या लगना चाहिए, रादर देन। इस वजह से गलत हुआ। चलिए मैं दूसरा सेंटेंस देता हूँ इसी को। आई प्रीफर, ध्यान दीजिएगा, prefer to go than to wait. अब क्या गलती हुई, अब क्या गलती हुई बोलिए भाई, अब क्या गलती हुई? अभी भी गलती ये हुआ कि यहाँ पर तुलना इन्फिनेटिव के बीच हुई, ठीक है, और कंजंक्शन के बाद आने वाला इन्फिनेटिव हमेशा बिना टू के, विदाउट टू के होता है, जो कि दिया गया है, है ना। देखिए वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, यदि कंजंक्शन है, कंजंक्शन के बाद आने वाला इन्फिनेटिव हमेशा बिना टू के होता है, बिना टू आया, ठीक है। लेकिन यहाँ पर हमको क्या आना चाहिए, तुलना जब इन्फिनेटिव के बीच हो रही है, इन्फिनेटिव की तुलना के लिए प्रीफर और प्रेफरेबल के बाद क्या आता है, ध्यान दीजिए, प्रीफर और प्रेफरेबल, इस तरह से नोट कर लीजिए। इसके बाद क्या आता है, रादर देन आता है। कब, जब तुलना, जब तुलना दो इन्फिनेटिव के बीच हो, जब तुलना दो इन्फिनेटिव के बीच हो, इन्फिनेटिव के बीच हो, तो उसके लिए प्रेफर और प्रेफरेबल के साथ क्या आता है, रादर देन का प्रयोग किया जाता है। लेकिन यदि सामान्य रूप से तुलना की जाए तो प्रेफर और प्रेफरेबल के साथ, प्रेफर और प्रेफरेबल के साथ क्या आता है, टू का प्रयोग किया जाता है। ये ध्यान दीजिएगा, दोनों तरीके से ये बहुत ही डेंजरस खिलाड़ी है। प्रेफर और प्रेफरेबल के साथ टू का प्रयोग किया जाता है, लेकिन यदि तुलना दो इन्फिनेटिव के बीच किया जाए तो किसका प्रयोग किया जाएगा, रादर देन का प्रयोग किया जाएगा। तो यहाँ पर देखिए, वही मैं यहाँ बात कर रहा हूँ, ये पूरी तरीके से गलत हुआ क्योंकि यहाँ कंजंक्शन देन लगा हुआ है, जबकि हमको क्या चाहिए, रादर देन चाहिए। देखिए यहाँ पर I prefer to go rather than rather than to wait. बताइए जरा, क्या क्वेश्चन सही हो गया? क्या क्वेश्चन सही हो गया? तो बिल्कुल अभी भी नहीं सही हुआ। अब क्या गलती हुई? अब गलती देखिए, इन्फिनेटिव के बेस तुलना तो हुई, लेकिन गलती ये हुआ, ये जो कंजंक्शन है, कंजंक्शन के बाद इन्फिनेटिव बिना टू के आता है। तो अब की बार सेंटेंस देखिए, I prefer to go rather than, rather than to, to तो नहीं लगेगा, अब क्या हो जाएगा? वेट। ये सेंटेंस आपका पूरी तरीके से सही हुआ। देखिए चार तरीके से आपको उलझा सकता है। पहले देखिए प्रेफर, उसके बाद क्या देगा? इन्फिनेटिव दिया, लेकिन कंजंक्शन क्या लगा दिया? देन का प्रयोग कर दिया। ठीक है, मान लीजिए कंजंक्शन की गलती हुआ, और दूसरी गलती यहाँ किसकी गलती? इन्फिनेटिव गलती है, क्योंकि कंजंक्शन के बाद आने वाला इन्फिनेटिव हमेशा बिना टू के होना चाहिए। तो यहाँ पर दे दिया बिना टू का तो दिया, लेकिन यहाँ पर कंजंक्शन नहीं चेंज किया क्योंकि देन ही का प्रयोग किया है। जबकि हम जानते हैं प्रीफर और प्रेफरेबल के बाद यदि तुलना इन्फिनेटिव के बीच हो तो किसका प्रयोग किया जाएगा? रादर देन का प्रयोग किया जाएगा। चलिए थर्ड वाले में क्या गलती हुई? थर्ड वाले में कंजंक्शन देन का प्रयोग तो किया, लेकिन इन्फिनेटिव जो है बिना टू का नहीं बनाया, टू का प्रयोग कर दिया। यहाँ देखिए फोर्थ वाले ऑप्शन में देखिए, फोर्थ वाला पूरी तरीके से सही है, तुलना इन्फिनेटिव के बीच हुई और कंजंक्शन के बाद आने वाला इन्फिनेटिव बिना बिना टू के यानी विदाउट टू के प्रयोग किया गया। Are you getting my point? तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि हमेशा एग्जाम में इस तरीके के क्वेश्चन इस तरीके से आपको पुटअप किए जाते हैं। Are you getting my point? चलिए देखिए थोड़ा सा यहाँ पर समस्या है, बात को समझिए, मैं इसको अरेंज करता हूँ। देखिएगा जो भी बच्चे बाद में जुड़ते हैं वो प्लीज़ वीडियो को रिमाइंड करके फिर से देख लें, यानी कि शुरू से फिर से जा कर के देखें। और जो बच्चे एडजेक्टिव का पूरा पार्ट ना देखें वो प्लेलिस्ट में जा कर के या मेरे वीडियो पर सर्च करके देख सकते हैं। देख इस तरीके से एक प्रकार से और क्वेश्चन पूछ सकता है, I prefer, prefer going than waiting. बोलिए सेंटेंस सही है? तो सही नहीं है। क्यों नहीं सही है? क्योंकि यहाँ पर तुलना देखिए ना तो इन्फिनेटिव और ना तो किसी के बीच हो रहा है, तो प्रेफर के बाद क्या प्रयोग किया जाता है? टू का प्रयोग किया जाता है। क्या हो जाएगा? I prefer going to waiting. Are you getting my point? बात समझ में आई? लेकिन थोड़ा सा यही है, ये समझ में आएंगे नहीं। देखिए मैंने आपको यहाँ पर दो तीन बातें बताई, दो तीन बातें मैं एक बार फिर से रिमाइंड कराता हूँ। देखिए मैंने कहा senior, junior, inferior, prior, posterior, interior, है ना। तो ये हमेशा अपने साथ क्या लेते हैं, टू लेते हैं। अपने साथ प्रीपोजिशन के रूप में टू का प्रयोग किया जाता है, टू लेते हैं। लेकिन यहीं पर कंडीशन हमारी प्रीफर और प्रेफरेबल की होती है। किसकी? प्रीफर और प्रेफरेबल। तो यहाँ पर इनकी कंडीशन ये है, ये तो टू लेते हैं, टू का प्रयोग इनके साथ किया जाता है, बस इतना ही अंतर है कि यदि तुलना, यहीं से इनको नोट करके लिख लीजिए, यदि तुलना दो इन्फिनेटिव के बीच हो, दो इन्फिनेटिव के बीच हो, के बीच हो, ठीक है, तो इनके साथ प्रेफर और प्रेफरेबल के साथ हम क्या प्रयोग करते हैं, रादर देन का, प्रेफर और प्रेफरेबल, प्रेफरेबल के साथ ये तुलना जब इन्फिनेटिव के प्रयोग हो तो रादर देन का प्रयोग करते हैं, ना कि टू का प्रयोग करते हैं। तो इसकी कंडीशन ये बनती है, ठीक है। तो दो तीन पॉइंट ये है, इसको आप निश्चित रूप से नोट कर लीजिए अपनी कॉपी में। Are you getting my point? उम्मीद है कि अब इसमें कभी भी कंफ्यूजन नहीं होगा। बस हमारे चैनल से जुड़े रहिए, एक टॉपिक एक एक पॉइंट को हम अच्छे समझाएंगे, ठीक है। चले आगे, आइए देखते हैं, थोड़ी सी एक दो कंडीशन और है, यहाँ समझ लीजिए। यहाँ से एग्जामिनर जो थोड़ा सा और पूछता है, देखिए कैसे पूछता है, ध्यान दीजिएगा कैसे उलझा के पूछता है। ये सब एडजेक्टिव के, हमने एडजेक्टिव फॉर्मेशन बताया था, तीन तरीके से बनाते हैं, पॉजिटिव डिग्री, कंपैरेटिव डिग्री और सुपरलेटिव डिग्री। तो ये एडजेक्टिव के आपके मूल रूप में ही कंपैरेटिव में होते हैं। किसमें होते हैं? कंपैरेटिव में होते हैं। और जब ये कंपैरेटिव में हैं, ध्यान दीजिएगा, जब ये ऑलरेडी कंपैरेटिव में हैं, ये कंपैरेटिव में हैं, तो इनके पहले कभी भी हम मोर और लेस का प्रयोग नहीं करते हैं। ध्यान दीजिएगा, are you getting my point? Note करके लिख लीजिएगा कि जब कब, ये तो ऑलरेडी किस में है, कंपैरेटिव डिग्री में। किस में है? कंपैरेटिव डिग्री। और कंपैरेटिव डिग्री में है तो कंपैरेटिव डिग्री से पहले हम कभी भी मोर और लेस का प्रयोग नहीं करेंगे, ये ध्यान रखिएगा। किसका प्रयोग नहीं करेंगे? मोर और लेस का प्रयोग नहीं करेंगे, यानी कि इनके पहले कभी भी हम मोर और लेस का प्रयोग नहीं करेंगे। ध्यान दीजिए, एग्जाम्पल देखिए, एग्जाम्पल देखिए, you are, you are more junior junior to me, you are more junior to me. तो कहाँ गलती हुई भाई? वो ऑलरेडी जूनियर है ही है, उसमें मोर जूनियर क्या बात है? वो ऑलरेडी जूनियर है ही है तो उसमें मोर जूनियर की क्या बात है? ये ऑलरेडी कंपैरेटिव है तो ये डबल कंपैरेटिव का स्प्लिट हो जाता है। तो यानी कि डबल कंपैरेटिव का जब भावार्थ आने लगता है, जो कि सुपरफ्लुअस की कैटेगरी में आता है, किसमें? सुपरफ्लुअस की कैटेगरी में आता है। सुपरफ्लुअस की स्पेलिंग आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर डालिएगा, स्पेलिंग जरा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मोर का प्रयोग नहीं होगा, ठीक है ना। तो ये ध्यान रखिएगा कि ये ऑलरेडी आपके कंपैरेटिव डिग्री में होते हैं, तो हमेशा इनके पहले कभी भी मोर और लेस का प्रयोग नहीं किया जाएगा। Are you getting my point? बोलिए, ये दो तीन पॉइंट आपको समझ में आया कि नहीं? बताइए भाई, बोलिए, समझ में आया कि नहीं? तो एग्जामिनर इस तरीके से कभी-कभी डबल कंपैरेटिव आपको दे करके उलझा देता है। जैसे मैं कह दूं यू आर या यू आर मोर वाइजर, क्या कहेगा? यू आर मोर वाइजर, ठीक है, ध्यान दीजिएगा मैंने क्या कहा, इस तरीके से पूछ सकता है। एक एक पॉइंट अच्छे समझते चलिए, टॉपिक अच्छे समझते चलिए, बस। हमने क्या कहा? You are more wiser than than my brother, than my brother. क्या गलती हुई? कुछ गलती हुआ? बोलिए, क्या गलती हुआ? तो गलती यहाँ हुआ, वाइज ये क्या है? कंपैरेटिव डिग्री है, और मोर लगाकर हमने डबल कंपैरेटिव की गलती यानी सुपरफ्लॉस की कैटेगरी में बना दिया, और सुपरफ्लॉस की कैटेगरी में ये नहीं होना चाहिए, वरना अन्यथा सेंटेंस पूरी तरीके से गलत होगा। तो ये तो ये क्या है भाई, ये वाइजर, वाइज, वाइजर, वाइजेस्ट होता है, तो ऑलरेडी हमने इसका कंपैरेटिव डिग्री बनाया है, तो यहाँ पर डबल कंपैरेटिव की स्प्लिट हो जाती है, तो यहाँ पर मोर का प्रयोग नहीं होगा। क्या नहीं होगा? मोर का प्रयोग नहीं होगा। तो आगे क्या हो जाएगा? You are wiser than my brother, than my brother. Are you getting my point? बोलिए, यहाँ तक बात समझ में? उम्मीद है कि इस जो आपके कंपैरेटिव कुछ ग्रीक एवं लैटिन से जो बने होते हैं ये पूरी तरीके से आपको समझ में आ गए होंगे। बोलिए, यहाँ तक किसी कोई समस्या, किसी कोई समस्या बताइए भाई।
यहाँ तक एक बार समझ लीजिए। अब यहाँ से देखिए जो नेक्स्ट रूल आपका बन करके तैयार होता है, नेक्स्ट रूल बन करके तैयार होता है कि हमेशा तुलना जो कंपैरिजन होता है वो समान रूप में होता है। समान रूप कैसे? जैसे कि हम कह दें your voice is sweeter than Mohan, Mohan, your voice is sweeter than Mohan. आपको सेंटेंस से पूरी तरीके से सही लग रहा होगा, लेकिन सेंटेंस में स्प्लिट है, क्या है, कहीं गलतियां हैं, त्रुटि हैं, क्या है, ये गलती आपको फाइंड आउट करनी है जो कि एग्जामिनर उलझाता है इसी तरीके से। समझिए क्या है, योर वॉइस, योर वॉइस, आपकी क्या वॉइस, ध्यान दीजिएगा, आपकी क्या वॉइस इज स्वीटर देन, क्या है स्वीटर देन, जो कि बहुत ही मुट्ठी है, स्वीट है, किससे, मोहन से या मोहन की वॉइस से। गेटिंग माय पॉइंट? जो उसकी वॉइस है वो स्वीट है मोहन से कि मोहन की वॉइस से, बोलिए, मोहन से या मोहन की वॉइस से। तो यहाँ पर इस तरीके से गलती पूछा जाता है, ये सेंटेंस पूरी तरीके से गलत है। क्या हो जाएगा, your voice is sweeter than Mohan's voice. आज चाहे तो यहाँ पर वॉइस ना लिखें, क्या लिखें, चाहे तो यहाँ पर वॉइस ना लिखें, हम सिर्फ किससे काम चला लें, your voice is sweeter than Mohan's, ये, ये सही है, ठीक है। बोलिए ये आपको समझ आया कि नहीं भाई? या फिर तो यहाँ तक लमसम आपको समझ में आ गया होगा, your voice is sweeter than Mohan's. या फिर हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं, किस तरीके से, देखिए, your voice is sweeter than that of Mohan, that of Mohan, इस तरीके से लिख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मैं एक और आपको एग्जांपल देता हूँ। पहला एग्जांपल, दूसरा एग्जांपल देखिए, बनाइएगा इसको। The climate of Allahabad, the climate of Allahabad is better than, is better than Lucknow, better than Lucknow. बोलिए क्या ये सेंटेंस आपका पूरे तरीके से सही है? तो इस पर ज़रूर गौर करिएगा। द क्लाइमेट ऑफ इलाहाबाद, क्या लिखा हुआ है? द क्लाइमेट ऑफ इलाहाबाद, इसको इस तरीके से लिख सकते हैं, Allahabad climate, Allahabad apostrophe S, Allahabad climate, ये ठीक है ना। ये मतलब गलती हमने इसको एपोस्ट्रोफी आपको जब पढ़ा रहे थे तो वहाँ पर हमने इसको बताया था इनके बारे में कि इनका यूज कैसे किया जाता है, एपोस्ट्रोफी इसका प्रयोग कैसे किया जाता है, ठीक है। तो climate, Allahabad climate is better than Lucknow. तो आप इसमें ऑप्शन चूज करिए, इसको बताइए क्या ये सही है सेंटेंस आपका? तो सही नहीं है, क्या गलती हुई? हमने कहा क्लाइमेट ऑफ इलाहाबाद, इलाहाबाद की क्या जलवायु जो बेटर है, अच्छी है, किससे? लखनऊ से अच्छी है या लखनऊ की जलवायु से? Are you getting my point? तो हमने कह दिया the climate of, climate of Allahabad is better than, better than Lucknow, Lucknow apostrophe S, ठीक है। दूसरा सेंटेंस ये सही भी है। चलिए दूसरा सेंटेंस कैसे करेक्ट करेंगे? The climate of Allahabad, Allahabad is better than that of Lucknow, better than that of Lucknow, ठीक है ना। तो लेकिन जरा ध्यान दीजिएगा, यहाँ दैट ऑफ मैं क्यों लिख रहा हूँ, ये आपको यहाँ पर आपको किससे संबंधित होगा? सिंगुलर या प्लूरल से संबंधित होगा। किससे? यदि ये आपका प्लूरल होगा तो यहाँ पर दैट की जगह पर दोज का प्रयोग किया जाएगा। यदि ये आपका सिंगुलर होगा तो यहाँ पर किसका प्रयोग किया जाएगा? सिंगुलर का प्रयोग, दैट का प्रयोग किया जाएगा। Are you getting my point? तो ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। नहीं तो पता चला कि आपको दैट का ही प्रयोग करना है, तो यहाँ पर यदि किसी चीज़ का जो कंपैरिजन हो और प्लूरल में यूज किया गया हो तो यहाँ पर किसका प्रयोग करेंगे? दोज का प्रयोग करेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ तक हमको उम्मीद है ये आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके से हम अपने कंपैरेटिव डिग्री के एडजेक्टिव का यूज करते हैं, ठीक है। चलते हैं आगे नेक्स्ट पॉइंट पर।
ध्यान दीजिए, जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट है, ये देखिए जो कंपैरिजन की दृष्टि से बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल अदा करता है आपका कंपैरेटिव डिग्री। तो क्यों ना आप इस पर अमल करिए, विचार करिए और इनको अच्छे से एक एक पॉइंट को समझिए। सुपरलेटिव डिग्री में तो आपको कुछ भी बातें थोड़ा बहुत है जो विशेष रूप से ध्यान रखना है। आइए देखते हैं इसका नेक्स्ट पॉइंट क्या है। तो आपको इसको रिमार्क करके लिख लेना है, यानी कि पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है। यानी कि जब हम कंपैरिजन पूरे वर्ग या जाति से करें, क्या बात को समझिएगा, जब कंपैरिजन हम पूरे वर्ग या जाति से करते हैं तब हमको एक अदर शब्द का प्रयोग करते हैं, यानी कि कोई निश्चित व्यक्ति या वस्तु की तुलना हम पूरे उस वर्ग या जाति से करें। ध्यान दीजिएगा, मैंने क्या कहा कि यदि किसी निश्चित व्यक्ति या वस्तु की तुलना उस जो है वर्ग या जाति के विशेष रूप से तुलना करें, है ना, उसके पूरे वर्ग या जाति से तुलना करें उस व्यक्ति की या वस्तु की, तब उसके लिए हम अदर शब्द का प्रयोग करते हैं। किसका? अदर शब्द का प्रयोग करते हैं। एग्जाम्पल के रूप में देखिए, he is better than, he is better than all students, all students in my class, in my class. ध्यान दीजिएगा, मैं इस सेंटेंस को आपको समझाना चाहूँगा। He is better than all student in my class. जरा देखिए, एक बार गौर कर दीजिए, क्या समझ में आया कुछ, क्या गलती हो सकती है? ये ऐसे ऐसे पॉइंट हैं जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इम्पोर्टेंट है। यहाँ समझ में नहीं आता कि क्या ये सही है क्या गलत है, मतलब ये सही है कि गलत है, है ना, तो इसको हमेशा ध्यान रखिएगा। तो देखिए, ही इज बेटर देन, मैंने क्या कहा, ही, इसकी तुलना मैं किसकी कर रहा हूँ, ऑल स्टूडेंट से कर रहा हूँ, मतलब कि उस स्टूडेंट के पूरे वर्ग से मैं तुलना कर रहा हूँ, कर रहा हूँ कि नहीं कंपेरिजन, किसकी तुलना, ही की तुलना, उसकी तुलना मैं पूरे उस वर्ग यानी स्टूडेंट का एक वर्ग है मैं उससे कर रहा हूँ, समूह से कर रहा हूँ, जाति से कर रहा हूँ। तो जब हम इसका प्रयोग करते हैं, यानी किसी निश्चित व्यक्ति या वस्तु की तुलना उस किसी विशेष वर्ग या जाति से करें, तो यहाँ पर कंपैरिजन के रूप में हमेशा अदर शब्द का प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग करते हैं, अदर शब्द का प्रयोग करते हैं। देखिए, he is better than all other, क्या हो जाएगा? All other student, students in my class. ये पूरी तरीके से आपका सही है। बोलिए भाई, कोई समस्या, कोई परेशानी? चलिए देखिए, मैं दूसरा सेंटेंस लिखता हूँ। दूसरा सेंटेंस ये पहला हुआ, no book is better than, no book is better than this book, this book for English language, English language. क्या गलती हुई, क्या गलती हुई? No book is better than this book for English language. No book, कोई भी बुक, कोई भी बुक अच्छी नहीं है। No book is better than this book, इस बुक यानी कि मैं इस किताब की तुलना सारी किताब यानी कि जो किताब का पूरा जाति है, जो वर्ग है, उसकी तुलना, मैं इस बुक की तुलना मैं पूरे वर्ग या जाति से कर रहा हूँ। तो जब मैंने उसकी तुलना की तो यहाँ क्या हो जाएगा? नो अदर बुक, क्या हो जाएगा? No other book is better than, than this book, this book for English, English language, language. ये गलत हुआ, ये आपका पूरे तरीके से सही हुआ। बोलिए, यहाँ तक कोई परेशानी, कोई दिक्कत आपको? यहाँ पर देखिए, इसकी तुलना मैं इसके पूरे बुक की समूह से बात कर रहा हूँ, जाति से बात कर रहा हूँ उसके। तो यहाँ पर देखिए, उसके लिए हम किसका शब्द का प्रयोग करें? अदर शब्द का, अदर शब्द का प्रयोग किया गया। तो ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इसको आप रिमार्क करके लिख लीजिए, कई बार प्रैक्टिस कर लीजिए, ठीक है। आइए अब हम लोग चलते हैं थोड़ा सा एक पॉइंट ऑफ की तरफ और चलते हैं कि कंपैरिजन हमेशा, कंपैरिजन हमेशा समान रूप से किया जाता है। किसे समान रूप से कंपैरिजन किया जाता है, ये आइए देखते हैं। इसको देख लीजिए एक बार। देखिए, चलिए इसको इरेज करते हैं। तो हम आपको इस कंपैरेटिव डिग्री के लास्ट पॉइंट पर ले चलते हैं, जो कि आपको बहुत ही बड़ा रोल अदा करता है एग्जाम में। देखिए, जब हम ध्यान सुनिएगा, जब हम एडजेक्टिव का प्रयोग एज अ एडवर्ब के रूप में करते हैं, ध्यान दीजिएगा मैं क्या बोल रहा हूँ, जब हम कंपैरेटिव डिग्री के एडजेक्टिव का प्रयोग एडवर्ब के रूप में करते हैं, किसके रूप में? एडवर्ब के रूप में करते हैं, तो इनका और इनका प्रयोग हमेशा पैरेलल के भाव में किया जाता है। किसके भाव में? समांतर के भाव में, ठीक है ना। और ऐसे एडजेक्टिव से पहले हमेशा आर्टिकल द का प्रयोग किया जाता है। देखिए, the more he earns, the more he earns, the more he wants. इसका मतलब ये है वह जितना कमाता है वह उतना ही चाहता है, वह जितना कमाता है और उतना ही चाहता है। The more he earns the more he wants. ध्यान दीजिए, ये अर्न्स ये क्या है आपका? वर्ब है, और ये क्या काम कर रहा है? ये एडजेक्टिव है, लेकिन काम किसका करना? अर्न क्या है? अर्न ही तो मोर है, बहुत ज़्यादा कमा रहा है, तो ये किसका काम कर रहा है? है तो एडजेक्टिव, लेकिन किसका काम कर रहा है? एडवर्ब का काम कर रहा है, क्योंकि ये अंश ही बहुत ज़्यादा हो रहा है। ये वर्ब है और वर्ब की विशेषता बताने वाले को ही एडवर्ब कहा जाता है। Are you getting my point? Verb की विशेषता बताने वाले को ही एडवर्ब कहा जाता है। तो हमने कहा कि जब एडजेक्टिव ऑफ कंपैरेटिव, यानी कि जो कंपैरेटिव डिग्री की एडजेक्टिव जब क्या करने लगे, एडवर्ब का काम करें, किसका काम करें? एडवर्ब काम काम करें, एडवर्ब का काम करें, तो हमेशा इनके साथ पैरेलल का भाव प्रकट होता है और ऐसे एडजेक्टिव यानी कि पहले हमेशा आर्टिकल द का प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना भाई, समझ में? ठीक, चलिए दूसरा एग्जाम्पल चलते हैं। दूसरा एग्जाम्पल, ये पहला एग्जाम्पल, दूसरा example, the more he gets respect, he gets respects, the more he, more he wants respects, respect. The more he earn, the more he gets respect, the more he wants respect. यानी कि जितना वो जो है रिस्पेक्ट पाता है उतना ही वह रिस्पेक्ट चाहता है।
ठीक है, तो यहाँ पर देखिए द मोर गेट्स पा रहा है, ये एडवर्ब काम किया है ना, एडवर्ब काम किया। इसके पहले हमने क्या लगाया, आर्टिकल द। और देखिए पैरेलल का जितना चाहता है वो जितना चाह, जितना मिलता है उतना ही वह चाहता है। तो ये देखिए ये भी क्या कर रहा है, आपको पैरेलल का भाव प्रकट कर रहा है। तो हमेशा ध्यान दीजिएगा कि पैरेलल के भाव प्रकट होगा तो इनका पेयर हमेशा सेम होगा, ठीक है ना। तो ये गलती मत करिएगा कि कहीं आपको यहाँ पर आर्टिकल हटा करके दे, ठीक है ना। तो इनके साथ आर्टिकल लग करके आता है, तो ये गलती आप नहीं करेंगे, ठीक है। यहाँ तक कोई कन्फ्यूजन, कोई परेशानी किसी को? तो हमने बताया कि ये जो आपका कुछ विशेष रूल और विशेष नियम थे जो कि comparison of adjective, comparative degree के एडजेक्टिव का विशेष रूप से प्रयोग किए जाते हैं और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इम्पोर्टेंट होते हैं। तो ये आप ज़रूर दो तीन बार रिवाइज करके देखिए और एक एक पॉइंट आप जो मैंने बात बोली है उनको समझिएगा। तो मिलते हैं आपको कल की वीडियो में, कौन सा कि हम कैसे सुपरलेटिव डिग्री को जो है उनके नियमों को जानेंगे, उनके जो प्रयोग किए जाते हैं उनके प्रयोगों को हम लोग अच्छे से सीखेंगे। तो ये वीडियो अच्छे से देखिए और मिलते हैं कल के वीडियो में जो हम आपको सुपरलेटिव डिग्री कुछ विशेष विशेष बातें बताएंगे जो एग्जाम में बहुत ही बार पूछा जाता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, thank you.